अलो आलो डालो की सबची तो दूलर रहने ने है जनल कौन दाना है। को नब बन अलो भी हमिए अलो के सब्ची नहीं है कि लिए अलो कोई सब्ची looks likeacji जरूर भाएं। तो आप ये आलू की सब्जी जरूर बनाए और ट्राइ करें तो चलिए अब हम चलते हैं इंग्डेडियन्स की ओर देखते हैं इस सब्जी में डालने के लिए हमें क्या-क्या चीजों की आगश्यक्ता है तो चलिए अब हम रेसिपी की ओर आगे बढ़ते हैं निए तो बॉयल आलू की बनाने के लिए ड्राय सब्जी बनाने के लिए हमने लिया है दो बौय डालू उसके बाद 1 ऐ को आनियन लिया है इतना एक की अर्व धन्य पत्ति का गषा मैंने रखा रखा है और मैंने मसाले में अली पोवडरे हाफ टीस्पून हल्धी पावड़र मिर्च पाउडर एक पेंच शेहिंग एक मिर्च जिसे मैंने इस तरह से चीरा लगा के रखा है और कुछ पत्ते हैं करी पत्ते के और एक कटोरी में इसमें हाफ टीस्पून चना दाल उरत दाल ये दोनों मिने मिक्स करके रखा है और नमा आप अपने स्वाद अनुसार और नमा अनुसार आलू काट लिया है कूब्स में अब बनाते हैं इसका सबजी है अब आप कएतं करते हैं इसमें लगते हैं कडाया इसमें हम सबसे काले डालेंगे एक टेबल स्पून और यह थे वन एन हाफ टेबल स्पून और यह थोड़ा गरम देते हैं तो तो इसमें मैं सबसे पहले डालूंगी राई उसके बाद मैं डालूंगी इसमें जीरा अब इस स्टेज में हम इसमें डालेंगे चना दाल और यह पुरा दाल इसे हम थोड़ा सा स्टर कर लेते हैं इस तरह से अब हम इसमें डालेंगे एर मिर्शी के टुकड़े एक हाथ का ज्यांग रखिएगा दोस्तों चला दाल जले ना बस अब चालेंगी पड़ी पकाप अब हम इसमें डालेंगे जो हमने अनियन कटे वे काट के रखे हैं वो अब इसमें डालेंगे यानि इसमें आप डालेंगे आप प्रही चला सब्सक्राहिए करेंगे दो मिल टक इसे बास इसी तरशिकरणा है जब तक अनियन ट्रांसपरेंट ना हो जाए जब तक अनियन ट्रांसपरेंट रूगे अब हम इसमें डालेंगे ये कटा हुआ आलु इस पर आसे सारा आलु आप इसमें रान दीजिए इसके बाद फिर से एक बार इस अची तरह से स्टर करिए आलु को अची तरह से मिक्स कर लीजिएगा अब इस टेज में हम इसमें मसाले डालेंगे मसाले में हमने क्या लिया था हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और हिंग बस ये तीन मसाला ही है इसमें और पुई मसाला नहीं है मिर्श पाउडर पाउडर के बाद इसे अच्छी तरह से दाल दीजिए उसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करिए अच्छी तरह से मिक्स करके उसके बाद इसमें हम डालेंगे अब नमक तो नमक स्वादनशा नमक टालिया जितना आप नमक खाते हैं आ जिए करते हैं को अ अच्छी तरह से इसको फ्राइ करना है लगबग पाच-मित तक प्राइब आज़ा आज़ा चेंगे इसे थोड़ा सा high flame में fry करिये दोस्तों ताकि इसमें brownish color आए इसमे रहा है। ब्राउन नहीं होगा। इसको थोड़ी दे ठखके भी रख सकते हैं इसे मैं ठख देती हूँ इस तरह से अब यह पांच मिनिट के बाद मैं खोल कर देखूंगी एक बार और इसको फ्राइ करूंगी उसके बाद ग्यास का फ्लेम आफ कर दूंगी पांच मिनिट हो गया है फ्रेंस अब इसका दखन हम बस दो मिनिट तक फ्राइ करूं ताकि इसमें यह आलू में ब्राउनिश पन आजाए इस तरह से करके फोड़ दीजिए दो मिनिट से मैं इसे स्टर कर दीजिए अच्छी तरह से ब्राउन हो चुका है देखें एक आलू में निकाल कर आपको दिखाती हूं यह देखें आलू किस तरह से ब्राउनिश आया है उपर में अजय को बहुत लोग ज्यादा आजुड़ा खें में ऐसे ले आखें मिंड़ों किस भी में análरे आट वी माइर अगर आपको धोरा ब्राउनिश बुढ़ाया है और अलू में से अगर आप टरह आपके आझे-पक्रण अपनिये कि में क्रिस्पिनस आज़ पेसे आइग दायत करने के लिए अब इसे में प्रेटिंग करती हो हमारे सब्जी बन कर तयार है देखे किस तरह से दिख रहा है अब इसको कार्निशिंग करने के लिए इसके उपर से मैं थोड़ा सा दन्यापति डाल देती हूं जो मैंने चॉप करके रखा था देखिए फ्रेंज कैसा दिख रहा है हमारा सब्ची इसे आप जरूर ट्राइ करिए बहुत जल्दी बन जाता है ये सब्ची और मुझे बताईए आपको इसका टेस्ट कैसा लगा और मेरे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करिए जितना हो सकी उतना शेरिंग भी करि और ताकि मेरे वीडियो आपके पास टाइंड टू टाइम पहुंचते रहे आपको मेरा नोटिफिकेशन मिलते रहे धान्यवाद दोस्तों बाई दोस्तों टेक केर